जब कभी भी मैं उपर आस्मान में दिखता हूँ, एक आवाज सुनाई देती है पापा उपर आस्मान में क्या है? एक छोटी सी बच्ची जो मानो ये कह रही हो पापा मुझे भी आस्मान में लेकि जाओ ना किस तरह से एक छोटी बच्ची आस्मान छुना चाती थी? किस तरह से उन्होंने अपने सपने को साकार किया और फिर और फिर एक दिन आस्मान के अनंत गहराईयों में खो गई हमेशा हमेशा के लिए कल्पना चावला, ये सिर्फ एक नाम नहीं है ये एक मिसाल है पहली भारतिये महिला की जिन्होंने अपना कदम अंतरिच में रखा ये नाम एक तमाचा है उन मुर्ख लोगों पर जिन्हें आज भी ये लगता है कि लड़कियां सिर्फ चुला बरतन और खाना पकाने के लिए ही बनी होती है कल्पना जावला एक गर्व की परतीक भारत की बेटी है जाना है पापा उपर आस्मान में क्या है मुझे भी वहाँ पर जाना है उसके बाद क्या था मुझे भी वहाँ पर ले चलो पापा मुझे भी वहाँ पर जाना है आस्मान में मुझे भी वहाँ पर ले चलो में मुझे भी वहाँ पर ले चलो थोड़ा आगे माइक के सामने मुझे भी वहाँ पर ले चलो मुझे भी वहाँ पर ले चलो पापा मुझे भी आस्मान में ले जाओ ना झाल झाल झाल